बोलिवुड में ऐसा शायद ही कोई होगा जो दिलकर शदागारा मंदीरा बेदी को ना जानता हो मोडलिंग की दुनिया से एक्टिंग में कदर मखने वाली मंदीरा बेदी का आज 47 वा जनम दिन है हलाग अपनी फिटनेस से वे बोलिवुड की एक्टरिस को मात देती आई हैं साल 1994 में मंदीरा ने शांती सीरियल से अपने करियर की शुरुवात की थी वही अगर बात की जाए उनकी फिल्म दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे तो इससे उन्होंने बॉलिवुड में डेबू किया था और बॉलिवुड में अपना पहला ख़तम नखा था वही अगर हालफिल हाल की बात की जाये तो मंदीरा अबेदी एक बार फिर से चर्चाओं में है अपनी मुख़ेब हुमिका की वजा सै और वो भी एक नई फिल्म में जिसका नाम है ताशकंद में मंदीरा वेदी एहम भुमिका में नजराएंगी 47 साल की मंदिरा एक पहतर टीवी प्रेजेंटर के तोर पर अपनी पहचान बना चुकी है वो फैशन डिजाइनर है और इसके लावा मंदिरा एक अच्छी एक्टर भी है और साथ की साथ वो योगा भी करती है वही आज मंदिरा बेजी का 47 वा बर्डे है और हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे बयान के भारे में जिसके बाद मंदिरा पे भी खासी चर्चाओं का विशे बन गई थी जानकरी दिर चलेंगे पिछले साल इंडस्ट्री में कास्टिंग काउज का मुद्दा चाया रहा और मीटू अभ्यान जैसे अभ्यान भी सोशल मीडिया पर चलते रहे इस पर उनोंने कहा था कि मैं बीते 24 सालों से मॉडलिंग और फिल्म इंडस्ट्री में काम कर रही हूँ लेकि मुझे आई तक किसी ने इस तरह का कोई ओफर नहीं दिया ये तभी संभाव होता है जब दूसरा इंसान समझोता करने के लिए तैयार हो जाता है ये हमेशा दो तरफा रहता है साफ तोर पर मंदिना बेदी का ये कहना था कि जो भी अभेने तरियां या मॉडल्स आरोप लगा रही है उन लोगों पर जिनको वो कहती है कि वो मेट्टू अप्धान के तहट उनके साथ कुछ गलत कर चुके हैं वो खुड जिम्मेदार है इस बार्त के हालकि ये बात कितनी सही है कितनी गलत इस बात का विश्लेशन करना जुरूरी है लेकिन फिर भी अगर बात की जाए किस बयान की तो इस बयान के कारण मंदिरा मेदी खासी सुर्खियां बटो चुकी है और तरचाओं में रह चुकी है देख़ूर दुनिया के तमाम ख़बरों सुझूड रहने के लिए हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करना बिल्कुल न भूले ताकि आप तक पहुंचता रहे हमारा हर लेटेस्ट अपडेट